राम मंदिर जाने पर इमाम के खिलाफ फतवा, praan pratishtha कार्यक्रम में शामिल होने पर मांगा गया इस्तीफा। इमाम ने भी इस्तीफा देने से इनकार कर दिया। फतवा जारी करने वालों को सनातन भारत का संदेश दे दिया।
और हमने अपना जो पैगाम दिया, हम उस पैगाम पर अटल हैं। हम माफ़ी मांगने वाले नहीं हैं और ना ही मैं माफ़ी मांगूंगा, ना ही मैं किस तरह का इस्तीफ़ा दूंगा।
इमाम उमेर अहमद इलियासी राम मंदिर praan pratishtha कार्यक्रम में जिन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था, ये धर्मगुरु ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के चीफ हैं। उन्हें बाकायदा राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की तरफ से इस ऐतिहासिक कार्यक्रम में सम्मिलित होने के लिए निमंत्रण दिया गया था, जिसके बाद इमाम इलियासी ने ayodhya पहुंचकर धर्म से ऊपर उठकर इंसानियत का पैगाम दिया था, भाईचारे का संदेश दिया था, आपसी मतभेद भुलाकर अलग अलग धर्मों के लोगों को साथ में प्यार से रहने के लिए प्रेरित किया था। और अब उनके इसी व्यक्तित्व से, इसी आचरण से कट्टर मुस्लिम मौलानाओं को परेशानी हो गई है और इमाम इलियासी के खिलाफ फतवा जारी हो गया है। मुफ्ती साबित हुसैनी कासमी के नाम से जारी कुफ्र के फतवे के साथ मुख्य इमाम का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया है, जिसमें वो बता रहे हैं कि उनके खिलाफ किसने और क्यों फतवा जारी किया है। मुख्य इमाम ने बताया कि ayodhya में प्रभु राम के मंदिर जाने के साथ ही इंसानियत को सबसे बड़ा धर्म और राष्ट्र को धर्म से ऊपर बताने वाले कट्टरपंथी नाराज हैं और उन्हें लगातार फोन और इंटरनेट के माध्यम से धमकियां दी जा रही हैं। सुनिए मुख्य इमाम की बात।
22 जनवरी की शाम से ही तमाम मेरे नंबर्स पर अलग अलग जगहों से मुझे धमकियां आने लगी, मेरे ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ माहौल बनाने लगे, मेरे ख़िलाफ़ उन्होंने जो अब शब्द जो कहने के होते हैं वो कहे, तमाम मुझे अलग अलग जगहों को, मुझे मेरे परिवार को तमाम बहुत सारा बुरा भला कहा जाने लगा। इसी बीच में कुछ फ़ोन्स कॉल आए जिनको मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, उनके नंबर्स, जिन्होंने मुझे जान से मारने के लिए, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देने के लिए जो इस तरह के फ़ोन आए, वो भी फ़ोन आए, माफ़ी के भी फ़ोन आए। तो लास्ट में कल रात को ही एक फतवा जारी हुआ है जिनका नाम है मुफ्ती साबिर हुसैनी कासमी, जो शख्स एक इंस्टीट्यूट चलाते हैं मुफ्तियों का, जिनका मुफ्ती क्लासेस के नाम से उनका चलता है। मैं उनको जानता नहीं हूँ, मेरी उनसे कोई जानकारी नहीं है, लेकिन ये सोशल मीडिया के माध्यम से वो तमाम देश भर के इमामों के माध्यम से मेरे पास अलग अलग जगहों से फतवा आना शुरू।
सुना आपने कैसे praan pratishtha कार्यक्रम में Imam साहब के शामिल होने से कितनी तकलीफ हो रही है कट्टर मौलानाओं को। फतवे में मुख्य इमाम के लिए कहा गया है, राम मंदिर जाने से पहले और बयान देने से पहले क्या ये ख्याल नहीं आया कि तुम मौलाना जमील इलियासी के बेटे और मेवात के जाने माने उपदेशक परिवार से हो? अरे नादान, तुम कब से इमामों के सरदार बन गए? हिंदुओं की नजर में अच्छा बनना था, हिंदुओं को खुश करने के लिए गए थे। फतवे में यह भी लिखा है, कोई भी इंसान तब तक सच्चा मुसलमान नहीं बन सकता जब तक उसके अंदर पूरी इंसानियत ना हो। फिर ये कहना कि सबसे बड़ा धर्म मानवता है, इसकी इजाजत कहां तक दी जा सकती है? सम्मान पाने के लिए मंदिर के उद्घाटन में क्यों शामिल हुए? और फिर जो इस फतवे में मुख्य इमाम पर इल्जाम लगाए गए हैं, उन्हें उनसे ही जान लीजिए।
चार बिंदु इसमें बुनियादी हैं, चार बिंदु इसमें बुनियादी हैं। एक बिंदु उनका ये है कि आप praan pratishtha में क्यों गए, आप चीफ इमाम हैं, आपको जाने का अधिकार ही नहीं है, आप इसलिए आप पर कुफ्र का फतवा जारी होता है। दूसरा बिंदु उन्होंने ये दिया है कि आपने इंसानियत को धर्म से ऊपर कर दिया है, ये आपका गुनाह है, इसलिए आप पर फतवा जारी होता है। तीसरा गुनाह यह है कि आपने धर्म से ऊपर उठकर आपने कहा है कि राष्ट्र सर्वोपरि है, देश को आपने ऊपर बना दिया है, इसलिए आप भी इस फतवे के लिए लिहाज से आप खारिज हो गए। लिहाजा अब आप पर कुफ्र का फतवा जारी कर दिया गया है और तमाम अलग अलग जो उसकी सज़ाएं हैं इसमें मुकर्रर कर दी गई हैं।
मतलब धर्म से ऊपर इंसानियत को समझ लेना भी इन लोगों को गवारा नहीं है, जो कि मुख्य इमाम ने किया है। इंसानियत का ही पैगाम उन्होंने ayodhya से दिया था।
देखिए, ये बदलते भारत की तस्वीर है। आज का भारत नवीन भारत, आज का भारत उत्तम भारत। मैं यहाँ पैगाम मोहब्बत लेके आया हूँ, जहाँ तक पहुँचे मेरे साथ ही आप स्वामी जी साथ में खड़े देख रहे हैं, इसी का नाम भारत है। हमारी इबादत करने के तरीके अलग ज़रूर हो सकते हैं, पूजा पद्धति ज़रूर अलग हो सकती है, हमारी आस्थाएं ज़रूर अलग हो सकती हैं, लेकिन हमारा जो सबसे बड़ा धर्म है वो इंसान और इंसानियत का है। आओ हम सब मिलकर इंसानियत को बरकरार रखें। दूसरा, हम सब भारतीय हैं, भारत में रहते हैं, तो हम सबको चाहिए कि हम अपने भारत को मजबूत करें। हमारे लिए राष्ट्र सर्वोपरि है। दूसरी बात यह है कि आज का जो पैगाम है, आज का जो संदेश है, वो नफरतों को ख़त्म करने के लिए है कि बहुत रंजिशें हो गई, बहुत दुश्मनी हुई, बहुत लोग मारे गए, बहुत राजनीति हुई। अब हम सबको मिलकर एक होकर भारत को मजबूत करना है, भारतीयता को मजबूत करना है, राष्ट्र सर्वोपरि है, इसी पैगाम को आगे लेके जाना है। अखंड भारत हमारा बने।
यही इंसानियत का पैगाम देने से मौलानाओं को उमेर अहमद इलियासी से परेशानी हो गई है और 22 जनवरी से ही उन्हें खूब धमकियां मिल रही हैं और अब तो फतवा भी जारी हो गया है। हालांकि ऐसे लोगों को जवाब भी Imam साहब ने काफी तगड़ा दे दिया है। Imam साहब ने फतवा जारी करने वालों को pakistan चले जाने की नसीहत दे दी है।
हूँ। पहली बात तो ये इस्लामिक देश नहीं है, ये भारत है, ये सनातन भारत है। इस भारत में हमेशा से सर्वधर्म समभाव की बात है, यहाँ एकता अखंडता की बात है, अनेकता में एकता की बात है। अगर उनको मेरे इस पैगाम मोहब्बत से तकलीफ़ है, मेरा विरोध कर रहे हैं, तो उनको मुझे लगता है कि अगर मैं राष्ट्र के साथ, देश के साथ अगर प्रेम कर रहा हूँ, मेरा ये दोष है कि मैं अपने देश से प्रेम करता हूँ, मेरा इसलिए विरोध कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि शायद उनको pakistan चला जाना चाहिए। अब वो लोग जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, जो देश से मोहब्बत करते हैं, वो मेरा समर्थन करेंगे। जो मेरे से नफरत कर रहे हैं मेरे जाने पर, मुझे लगता है कि शायद उनको भी pakistan जाना चाहिए। यहाँ पर मोहब्बत का पैगाम हमने दिया है, हमने कोई गुनाह नहीं किया है। राष्ट्र मंदिर था, हम वहाँ राष्ट्र मंदिर पे गए थे और हमने अपना जो पैगाम दिया, हम उस पैगाम पर अटल हैं, हम माफ़ी मांगने वाले नहीं हैं।
अपने बयान पर मुख्य इमाम अटल हैं, वो अपने बयान से बिल्कुल भी डिगे नहीं हैं। राम मंदिर में रामलला के praan pratishtha कार्यक्रम में सम्मिलित होकर वो काफी खुश हैं और इस बात की उन्हें जरा भी शर्मिंदगी नहीं है। वैसे आप इमाम अहमद इलियासी को जारी हुए फतवे के बाद आए उनके जवाब को कैसे देखते हैं, इस बारे में आपके विचार हमें कमेंट कर जरूर बताएं।
अब वो लोग जो मुझसे मोहब्बत करते हैं, जो देश से मोहब्बत करते हैं, वो मेरा समर्थन करेंगे। जो मेरे से नफरत कर रहे हैं मेरे जाने पर, मुझे लगता है कि शायद उनको भी pakistan जाना चाहिए। यहाँ पर मोहब्बत का पैगाम हमने दिया है, हमने कोई गुनाह नहीं किया है। राष्ट्र मंदिर था, हम वहाँ राष्ट्र मंदिर पे गए थे और हमने अपना जो पैगाम दिया, हम उस पैगाम पर अटल हैं, हम माफ़ी मांगने वाले नहीं हैं और ना ही मैं माफ़ी मांगूंगा, ना ही मैं किस तरह का इस्तीफ़ा दूंगा। और जिस तरह से वो जो चाहें कर लें। अभी उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है, उन्होंने कहा है कि हम माफ़ करने वाले नहीं हैं, तो मैं भी बता दूं कि मैं आपसे माफ़ी मांगने वाला ही नहीं हूं।